गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्टार्ट करेंगे हम आज का टॉपिक और आज का टॉपिक भी हमारा PEDIGREE ANALYSIS से ही है। तो स्टार्ट करने जा रहे हैं आज का क्वेश्चन। आज का क्वेश्चन है haemophilia is a sex linked recessive disorder. ये सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है। सेक्स लिंक का मतलब है एक्स लिंक्ड हमें जो पढ़ना है जो एक्स क्रोमोसोम के ऊपर प्रेजेंट है of humans. The pedigree chart given below, ये चार्ट जो है the pedigree chart given below shows the inheritance of haemophilia in one family. ये वन फैमिली का हीमोफीलिया इनहेरिटेंस शो कर रहा है। Study the pattern of inheritance, ये पैटर्न हमें देखना है and answer the questions given. जो भी क्वेश्चन दिए हैं उनको हमें आंसर करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है give all the possible genotype. Genotype बताने हैं हमें, यानी Genotype मतलब जीन कॉम्बिनेशन हमें वो बताने हैं कि जीन कॉम्बिनेशन कौन से जीन कॉम्बिनेशन है of the members of four five and six. Four five six का जीन कॉम्बिनेशन बताना है। Genotype का मतलब जीन कॉम्बिनेशन क्या है। तो फोर ये वाला, फाइव एंड सिक्स, इन तीनों का हमें Genotype बताना है। तो आपको पता है कि जो, अ, हीमोफीलिया है, तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो मेल है, ये स्क्वायर से मेल को रिप्रेजेंट करते हैं, सर्कल से फीमेल को रिप्रेजेंट करते हैं। ये इनकी मीटिंग हुई है, ये वर्टिकल लाइन के बाद जो ये है ये सारे इनके ऑफस्प्रिंग है। कौन कौन से? Four five six seven eight, eight और नाइन की शादी हुई है। ये इनके तीन ऑफस्प्रिंग हैं, ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, और फोर्टीन की शादी फिफ्टीन से हुई है। ऐसे ही इधर फोर की शादी थर्ड से हुई है, इसके ये दो ऑफस्प्रिंग है, टेन एंड इलेवन। तो अब ये जो है इस तरह से एक्स एक्स और एच, अगर एक के ऊपर एच है, एक एक्स इफेक्टेड है तो वो फीमेल कहलाती है कैरियर। अगर दोनों एक्स इफेक्टेड हैं, दोनों एक्स इफेक्टेड हैं तो वो कहलाती है हीमोफिलिक या इफेक्टेड। ठीक है, मेल के अंदर एक ही एक्स है, इसलिए अगर वो इफेक्टेड हो गया तो मेल जो है वो इफेक्टेड हो गया, यानी हीमोफिलिक हो गया। ठीक है, तो मेल जल्दी से इफेक्टेड होते हैं क्योंकि मेल के पास एक ही एक्स क्रोमोसोम है। फीमेल, अ, जल्दी से इफेक्टेड नहीं होती, फीमेल तब तक इफेक्टेड नहीं होती जब तक उसके दोनों एक्स इफेक्टेड नहीं होते। तो अब यहाँ पर देखो ना तो मेल इफेक्टेड है ना फीमेल इफेक्टेड है। ये फिफ्थ वाला जो शेडेड होते हैं वो शेडेड वाले अफेक्टेड होते हैं। तो ये फिफ्थ नंबर वाला अफेक्टेड है, इलेवन नंबर वाला अफेक्टेड है, थर्टीन नंबर वाला अफेक्टेड है क्योंकि ये शेडेड है। तो यहाँ पर जो एक्स ये वाला है फोर नंबर वाली, फोर फाइव सिक्स का हमें Genotype बताना है। तो जो फोर फीमेल है वो फीमेल क्या होगी, जो फोर नंबर की फीमेल है वो या तो नॉर्मल होगी एक्स एक्स जिसको हम बोलेंगे नॉर्मल, या वो कैरियर होगी एक्स एच यानी वो कैरियर है क्योंकि उसको शेडेड नहीं दिखाया गया है। तो ये दोनों कंडीशन हो सकती हैं उसकी, तो ये आप दोनों बताएंगे Genotype उसके लिए। फाइव नंबर के लिए, फाइव नंबर के लिए आप क्योंकि वो अफेक्टेड है तो क्या बताएंगे आप, एक एक्स पे एच दिखाएंगे और वाई, ये हो गया अफेक्टेड यानी हीमोफिलिक, ये हो गया हीमोफिलिक।
ठीक है, और सिक्स सिक्स नॉर्मल मेल है, नॉर्मल है क्योंकि अफेक्टेड नहीं है, ये हो गया नॉर्मल मेल, ठीक है, ये है नॉर्मल मेल। अब ये तो हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन के Genotype 4, 5 एंड 6 के। अब सेकंड क्वेश्चन में वो पूछ रहा है द मेंबर नंबर 15, जो 15 नंबर मेंबर है has recently married the number, uh, member number 14, 14 से उसकी मैरिज हुई है, और what is the probability that their first child will be haemophilic male, क्या प्रोबेबिलिटी है कि उसका जो फर्स्ट चाइल्ड मेल है वो हीमोफिलिक हो। तो हमें पता है कि जब ये मान लो हम कैरियर लेके चल रहे हैं कि ये फीमेल जो है वो कैरियर है और उसकी अगर हम नॉर्मल मेल से शादी करा रहे हैं तो क्या चांसेस होंगे। ये बना लिए हमने उसके गैमेट्स एक्स वाई, अब क्रॉस कराते हैं X X, X Y, X C X और एक्स सी वाई। तो ये क्या हो गया, नॉर्मल फीमेल, ये नॉर्मल मेल, ये कैरियर, कैरियर फीमेल और ये हीमोफिलिक मेल, हीमोफिलिक मेल। तो देखो मेल कितने हैं, दो हैं, एक मेल ये है, एक मेल ये है, तो 50% मेल बने हैं और 50% फीमेल। यही होता है जब हम ये क्रॉस कराते हैं, 50% फीमेल बनते हैं और 50% मेल, यही चांस होता है, 50% फीमेल और 50% मेल। अब ये जो 50% मेल है उसमें से एक मेल नॉर्मल है और एक है हीमोफिलिक, तो कितना चांस हुआ, क्योंकि 50-50% है, एक मेल नॉर्मल है एक हीमोफिलिक है, यानी कितना चांस हो गया, 50 का आधा कर दो 25%। तो इसका आंसर क्या आ गया, ये 25% चांस है उसका कि वो हीमोफिलिक हो, क्योंकि ऑलरेडी 50% ही मेल बनते हैं और 50% फीमेल, उस 50 में से भी एक नॉर्मल है और एक हीमोफिलिक बन रहा है, तो इसका मतलब कितने परसेंट चांस हो गया, 25%। तो सेकेंड का आंसर हो गया 25% चांस है कि वो हीमोफिलिक मेल हो, और 25% मेल नॉर्मल है, 25% फीमेल जो है वो नॉर्मल है और 25% फीमेल कैरियर है। ये भी पूछ सकते हैं, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि 25% फीमेल कैरियर है और 25%, अ, जो है वो, अ, नॉर्मल फीमेल है। तो आपको समझ में आया होगा ये। So thank you, thanks for watching, please like, subscribe and share.